चलो कैसे हो मैं लाडलो, बिल्कुल यहाँ पर आज हम मिलवाते हैं वर्ग एक में जो यहाँ पर मुख्य परीक्षा में या फाइनल जो रिजल्ट आया है आपका उमाकांत जी का, तो वर्ग एक की परीक्षा इन्होंने किस प्रकार पास की। और मैंने आपको बताया था कि tandavclasses पर जितने भी यहाँ पर छात्र थे और हम कह सकते हैं कि आगे भी जो आगामी परीक्षा रहेंगी उसी में भी उसमें भी इस प्रकार से आपके सारे रिजल्ट आने वाले हैं। तो आखिर यहाँ पर उमाकांत जी की क्या कहानी रही, किस तरीके से उन्होंने तैयारी की और वर्ग एक में यहाँ पर फाइनल रिजल्ट इनका आ चुका है। आप लोग भी यहाँ पर इनसे सीख सकते हैं कि आपको तैयारी किस प्रकार करना है। तो मैं यहाँ पर बोलूंगा कि इनकी कहानी का जो राज है ये अपने मुखाग्र बिंदु से ही बताएंगे और अपने मुख के द्वारा ही बताएंगे तो आपको और अच्छा लगेगा। जी।
मेरी जो कहानी शुरू होती है ग्रेजुएशन से मैं तैयारी कर रहा था और एमए किया मैंने।
हाँ।
एमए करने के बाद जो कि डीएड भी किया मैंने और डीएड के बाद फिर तब बीएड किया और बीएड करने के बाद मैं तैयारी में जुट गया। केवल हिंदी पढ़ता था, दूसरे सब्जेक्ट मुझे अच्छे ही नहीं लगते थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
और 2018 में जो परीक्षा दी थी मैंने, उसमें भी मेरे नंबर 107.19 आए थे, पर लेकिन कुछ नंबरों से मैं रह गया। इस बार थोड़ा सा हिंदी हिंदी आई तो जिसकी वजह से मुझे यह सफलता मिली और मेरे जो नंबर जो है 83.63 नंबर आए।
तो और इन्होंने तैयारी किस प्रकार की, कहाँ से तैयारी की, कैसे तैयारी की, ये भी मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर उमाकांत जी के द्वारा।
तांडव क्लासेस है, ऑनलाइन चलता था तो देख लेता था।
<clears throat> बाकी यहाँ पे tandavclasses पे जो आपको कंटेंट मिला वो कैसा लगा आपको?
अच्छा लगा, बहुत अच्छा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन उसमें से मिलते हैं हमें और
और बाकी जो नोट्स वगैरह, थ्योरीज वगैरह, जैसे पीपीटी वगैरह जो आपको मिलती थी, उसमें भी यहाँ पर जो कंटेंट था वो कैसा लगा आपको?
वो भी बहुत अच्छा लगा।
<clears throat> तो आगे जो बच्चे वर्ग दो की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कुछ आप बताएं कि tandavclasses पर किस तरीके से तैयारी कराई जाती है और tandavclasses से आखिर बच्चे क्यों जुड़ते हैं।
अब देखो, सफलता की कहानी लंबी है। यहाँ से बहुत से जो स्टूडेंट निकल रहे हैं और लगातार निकलते रहेंगे और अच्छे कॉन्टैक्ट देते हैं यहाँ से।
<clears throat> जो वर्ग दो वाले बच्चे हैं, जैसे आगामी परीक्षा आने वाली है वर्ग दो मेंस की, तो उसकी बच्चे किस तरीके से तैयारी करें ये थोड़ा आप बता दें बच्चों को।
देखिए, पहले तो यह है कि पूरा सिलेबस अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद जो ओटी टाइप के क्वेश्चन होते हैं उनको अच्छे से पढ़ें, रिवीजन करें। जितना अधिक रिवीजन करोगे उतना ही अधिक सफलता मिलेगी।
जैसे रात में नौ बजे की क्लास चलती है अपनी एक, उससे यहाँ पर बच्चों को जो प्रॉफिट मिलता है, आपने भी अटेंड किया होगा रात में नौ बजे वाली क्लास, वहां पर जो कंटेंट मिल रहा है तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
वो भी बहुत अच्छा है कंटेंट और उसको जो है पढ़ें।
चलो तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, वर्ग एक में यहाँ पर कहानी हर व्यक्ति की अच्छी होती है और हर व्यक्ति की कहानी में स्ट्रगल होता है। उसी प्रकार इनकी कहानी में भी एक जो स्ट्रगल था। एक और चीज मैं आपको बता देता हूं कि वर्ग दो की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो बिल्कुल tandavclasses से आप लोग जुड़े। ऑफलाइन कक्षाएं अगर आपको पढ़ना है तो बिल्कुल फूलबाग स्क्वायर ग्वालियर पर भी ऑफलाइन कक्षाएं अवेलेबल हैं, जिसमें सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे। बाकी यहाँ पर फूलबाग पर जो बच्चे आने चाहते हैं, जो भी यहाँ पर ग्वालियर संभाग, चंबल संभाग के बच्चे हैं, और ये भी यहाँ पर चंबल संभाग के ही हमारे बिल्कुल <clears throat> जो बच्चे सिलेक्ट हुए हैं, या हम कह सकते हैं जो छात्रगणों का इस बार रिकॉर्ड रहा है वो काबिल तारीफ रहा है। यही रिजल्ट आपका लगातार सतत रूप से चलता रहेगा, उत्तरोत्तर इसमें वृद्धि होती रहेगी और वर्ग दो में भी यही रिकॉर्ड बनने वाला है। तो जुड़े रहिएगा tandavclasses के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।